हेलो फ्रेंड्स मैं हूं अधुरी और मेरा चानेल में स्वागत है अज बनाएंगे साथ उनेल मूंग का कीड ये थोड़ा सा हल्का फ्राय कर लिए मूंग गूड नारियल और ड्राइफूर्ट सब निकल के रख दिये अभी गरम पानी भी ठाएंगे गरम पानी थोड़ा सा करम होने के बाद उस पर डालेंगे मूंग ये मूंग को पकने के लिए पूरा छोड़ देंगे और फिर निकलेंगे नारियल का दूद नारियल आप काटके भी ले सकते हो घिसके भी ले सकते हो फिर उसको पीसने के बाद उसका दूद जितना फॉस्टम जो दूद निकले तो इसको अलग से रख देंगे निकालके और इस अबसे आसान तरीका है पूरा नारियल को पीछ लो और एक मकमल कपड़ा नहीं तो इसे रूमल के कपड़े में डालके सारा दुद निचाड़ के निकाल दो नारियल का दुद वैसे भी आप हाथ से निकाल सबते लेकिन बहु निकाल देंगे दो तिन बार इसे करना पड़ेगा पहला जो दूद रख देंगे साड में वह लास्ट में डालेंगे और और एक दो बार जो दूद निकाल देंगे इसमें मुंग में डालेंगे तो यह हमारा और एक बार गरम पानी थोड़ा सा हलका गरम पानी डाल देंग फिर अच्छे से इसको फिर निचोण के निकाल देंगे आप इसमें गाय का दूद या भेज का दूद नहीं डाल सकते ये नारिल का दूद से अच्छा बनते और बहुती ट्रेस्टी लगते और ये एकदम पानी-पानी वाला ही खीर बनेगा ऐसा नहीं जाड़ा-जाड़ा फिर नहीं बनेगा तो ये पहले वाला दूद और ये दूबार दूसरा टाइम दूद के जिससा ही निकलेगा थोड़ा दूबार जो निकले वह पानी-पानी हो जाएगा यह हमारा दाल भी पक चुका है और इसको भी और थोड़ा पक नहीं मतलो पूरा गलना है फिर एक थोड़ा से गरम पानी डाल दीए और इसको अच्छे से लास्ट बढ़ जो निकले नहीं थोड़ा सफ़ेद पानी निकलेगा इतना अच्छा मलाई वाला दूद नहीं निक कर भी क्या करेंगे खीर बनाएंगे जो खीर हमारा यह पक चुका है इसको इसी थोड़ा चना डाल भी डालियों में उसको साइड पर रख देंगे और थोड़ा साबू दाना जो रात कोई भिगो के रखेते उसको भी यही डाल में डाल देंगे ड्राइफुट अब जो भी ल तेज पता और काली मिट्च फोड में डालते लेकिन साथ इंडियन में डालते तुम्हें डाली गुड़ भी काटके रख दिये दूद हमारा बॉयल हो चुका है उसमें डाल देंगे बॉयल की हुई दाल साबू दाना और चना दाना जो भी हमने किया है बॉयल करके रखे एक दम फटाफट बन जाएगा भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और एकदम पानी बने वाला ही खीर बनेगा फिर हम लोग डाल देंगे ड्राइफ रोड जब रेडी हो जाएगा लास्ट में डाले गुड ताकि गुड डाल देंगे तो और नहीं पकेगा तो सब पकने के बादी लास्ट को गुड डालेंगे अभी हमारा खीर रेडी हो गए डाल देंगे इलाची का पाउडर और जाएफल का पाउडर यह हमारा खीर रेडी हो गए कैसा लगा कमड़े में बताएए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जंदी से आएवधिंग